चलिए क्लास शुरू करते हैं इस टॉपिक का CV4 Esterification. आइए क्लास समझते हैं क्या होता है एस्ट्रिफिकेशन। जब भी कभी कार्बोक्सिलिक एसिड या एसिड क्लोराइड या फिर एसिड एनहाइड्राइड्स रिएक्शन करते हैं Alcohol या Phenol से कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, तब क्लास एस्टर फॉर्म होता है और इस पूरी रिएक्शन को या इस प्रकार के रिएक्शंस को हम क्या बोलते हैं, एस्ट्रिफिकेशन। चलिए इनको केमिकल रिएक्शंस के थ्रू समझते हैं। पहले बात करते हैं ओइक एसिड या कार्बोक्सिलिक एसिड्स की। तो क्लास यहाँ पर हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड रिएक्शन कर रहा है किसी Alcohol से, ROH से, और क्लास यहाँ पर जो कैटलिस्ट का वर्क करता है वो होता है एसिड, जैसा कि आप देख सकते हैं H प्लस। तो इससे फॉर्म होता है एस्टर और वाटर। चलिए अब देखते हैं कि एसिड क्लोराइड के केस में क्या होता है। तो क्लास जब भी कोई एसिड क्लोराइड Alcohol के साथ रिएक्शन करता है पिरीडीन कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, तो एस्टर फॉर्म होता है और साथ में HCl बनता है। चलिए अब बात करते हैं एसिड एनहाइड्राइड की। तो जब भी कोई एसिड एनहाइड्राइड Alcohol के साथ रिएक्शन करता है H प्लस कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, तो वो भी एस्टर फॉर्म करता है और साथ में ओइक एसिड बनता है। तो क्लास इन तीनों ही केसेस में एस्टर फॉर्म हुआ है, इसीलिए ये तीनों ही रिएक्शंस एस्ट्रीफिकेशंस के एग्जाम्पल्स हैं। तो चलिए क्लास समझते हैं कि जो ओइक एसिड से हमने एस्टर बनाया है ये रिएक्शन कैसे होती है, यानी कि इसका डिटेल मैकेनिज्म समझते हैं। तो चलिए क्लास बात करते हैं मैकेनिज्म की कि जब कोई ओइक एसिड Alcohol के साथ H प्लस के प्रेजेंस में रिएक्ट करेगा तो वो किस प्रकार से एस्टर बनाएगा। तो क्लास ये है हमारा एक ओइक एसिड। हम देख सकते हैं कि ऑक्सीजन पर लोन पेयर है, तो इसीलिए अगर हम यहाँ पर कोई प्रोटॉन लेते हैं तो प्रोटॉन पर अटैक होगा और जिससे हमें एक प्रोटोनेटेड एसिड मिल जाएगा। अब क्योंकि O और H के बीच में जो बॉन्ड बना है वहाँ पर ऑक्सीजन के लोन पेयर्स यूज हुए हैं, इसलिए ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आ गया है। और क्लास ये जो प्रोसेस है ये रिवर्सिबल होता है। अब अगर यहाँ पर कोई Alcohol है तो क्लास उस Alcohol का जो ऑक्सीजन है वो अपने लोन पेयर से कार्बन पर अटैक करेगा, जिससे ये वाले बॉन्ड्स ऑक्सीजन पर शिफ्ट हो जाएँगे और इसके कारण ऑक्सीजन का जो पॉजिटिव चार्ज है वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा।
और इस अटैक के बाद हमें ये स्पीसीज मिलेगी। अब क्लास क्योंकि ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज है, इसलिए ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा और इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन की तरफ मूव हो जाएंगे और इसी वक्त प्रोटोनेशन भी होगा, जिसमें ऑक्सीजन के लोन पेयर्स प्रोटॉन को अब्स्ट्रैक्ट करेंगे और हमें ये स्पीसीज मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस ऑक्सीजन पर आर था उसका प्रोटॉन निकल चुका है और OH ने एक प्रोटॉन ले लिया है, जिसकी वजह से OH2 ग्रुप बना है और ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आया है। अब क्योंकि फिर से ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज है जो सिस्टम को अनस्टेबल कर देगा और क्लास सिस्टम को स्टेबल करने के लिए ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा, जिससे H2O निकल जाएगा और उसी वक्त ऑक्सीजन अपने लोन पेयर से कार्बन की वैलेंसी को कंप्लीट करने के लिए इस तरह से बॉन्ड बना लेगा और यहाँ से वाटर एलिमिनेट हो जाएगा, जिससे हमें ये स्पीसीज मिल जाएगी। अब क्लास अगला स्टेप होगा डीप्रोटोनेशन, क्योंकि ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज है और डीप्रोटोनेशन के बाद हमें मिलेगा ester R C O O R। तो क्लास इस तरह से ओइक एसिड जब एसिड के प्रेजेंस में Alcohol के साथ रिएक्ट करता है तो वो एस्टर फॉर्म करता है। आइए क्लास अब समझते हैं कि एसिटाइलेशन क्या होता है। तो क्लास जब भी हम Alcohol या Phenol पर एसिटाइल ग्रुप यानी कि C S three C O group को इंट्रोड्यूस करते हैं तो ये प्रोसेस कहलाता है एसिटाइलेशन। और इस प्रोसेस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज़ है सिंथेसिस ऑफ एस्प्रिन में। एस्प्रिन एक ऐसी मेडिसिन है जिसका यूज़ होता है फीवर और पेन को कम करने के लिए। तो चलिए क्लास देखते हैं कि एसिटाइलेशन का यूज़ करके हम एस्प्रिन कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेते हैं सैलिसिलिक एसिड, और जब ये सैलिसिलिक एसिड एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करता है एसिड के प्रेजेंस में, तब हमें मिलता है एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड और इसी को हम बोलते हैं एस्प्रिन, और साथ में मिलता है एसिटिक एसिड। अब क्लास आप देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर रिएक्शन में एसिटाइल ग्रुप इंट्रोड्यूस हुआ है, इसलिए ये रिएक्शन एसिटाइलेशन का एग्जाम्पल है। क्लास आपने इस टॉपिक में जो भी कवर किया है उसकी इंपॉर्टेंट समरी यहाँ पर दी गई है। जैसे कि हमने इस टॉपिक में पढ़ा कि जो अल्कोहल्स और फिनॉल्स होते हैं उनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो हाई होता है और इसका मेन रीज़न था हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इसी तरह से अल्कोहल्स और फिनॉल्स वाटर में सॉल्यूबल होते हैं और इसका भी रीज़न था हाइड्रोजन बॉन्डिंग। इसके बाद क्लास हमने ये पढ़ा कि जब alcohols as a nucleophile act करते हैं तब O और H के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है, जिसको हमने समझा था acidity of alcohols, acidity of phenols और एस्ट्रिफिकेशन से। और हमने यहाँ पर यह भी समझा कि जो अल्कोहल्स का एसिडिटी का ऑर्डर होता है बिटवीन वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री अल्कोहल्स, वो ये होता है। एसिडिटी ऑफ फिनॉल्स में हमने समझा कि वहाँ पर दो तरह के ग्रुप्स थे, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स और electron donating groups. Electron withdrawing groups phenol की एसिडिटी को इंक्रीज करते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स Phenol की एसिडिटी को डिक्रीज करते हैं। और हमने समझा कि जब कोई ओइक एसिड Alcohol के साथ रिएक्शन करता है एसिड के प्रेजेंस में, तब वो एस्टर फॉर्म करता है और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं Esterification. क्लास इस टॉपिक को पढ़ने के बाद आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चंस हैं एनसीईआरटी के एक्सरसाइज क्वेश्चंस और अवंती वर्कबुक के यहाँ पर दिए गए क्वेश्चंस, यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर नाइन।